नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल INDIAN murgipalan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आप desimurgipalan या दूसरे कौन से भी ब्रीड का चुनाव करके murgipalan की शुरुआत कर चुके हैं या करने वाले हैं, ऐसे में दोस्तों आप कौन सा फीड मुर्गियों को डालते हैं? दोस्तों 100 में से 100 मुर्गी पालक भाई दिल के दिल पर हाथ रख के कह सकते हैं कि वह 100% गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा और साथ ही में दोस्तों चावल का इस्तेमाल मुर्गियों के लिए करते हैं। हाँ दोस्तों, आप भी बताइए, क्या सच में आप गेहूं, ज्वार, चावल, बाजरा और मकाई का इस्तेमाल कर सकते हैं? तो दोस्तों आप सभी के लिए सचेत और उचित करने वाली यह जानकारी है कि ऐसा कहा जाता है, मैं नहीं कहता हूं, लेकिन लोग कहते हैं कि गेहूं, चावल, ज्वार, मकाई, बाजरा का इस्तेमाल करने से मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटता है। आपका भी यही सवाल है दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से आप गेहूं चावल का इस्तेमाल कर रहे हो और आपकी मुर्गी अगर अंडों का प्रोडक्शन वहां पर कम दिखा रही है तो दोस्तों यह सबसे बड़ी यहाँ पर जो है दोस्तों दिक्कत की बात आपके लिए हो सकती है। इसलिए दोस्तों सावधान और सावधानी से यह वीडियो शुरुआत से लेकर आखिर तक देखिए। आपके मन में सबसे बड़ा जो सवाल है कि गेहूं और चावल का इस्तेमाल करने से मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटता है, तो दोस्तों इसकी करेंगे आज तहकीकात और देखेंगे पूरा विश्लेषण, जिसके माध्यम से आपके मन में कोई सवाल आ चुका होगा तो इसका भी आपको सोल्यूशन मिल सकेगा। इसके लिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से अंत तक देखना आपके लिए बहुत जरूरी है। इसलिए आपसे विनती है दोस्तों कि आप वीडियो शुरुआत से अंत तक देखिए। देखने के बाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो जरूर एक लाइक कर दीजिए। साथ ही में दोस्तों ऐसे वीडियो शेयर करना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके माध्यम से मुर्गी पालक भाई और बेरोजगार युवाओं को एक नई दिशा मिल सकती है। इसलिए दोस्तों आप क्या कीजिए, इस वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करके भी लिंक शेयर कर सकते हो। रही दोस्तों सब्सक्राइब करने की बात, तो वीडियो की जो दाई साइड है उसके निचली साइड को आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है। साथ ही में आपके मन में कोई दिक्कत, आपत्ति, समस्या और तकलीफ हो तो दोस्तों मुझे लिखकर भेजिए कमेंट सेक्शन के जरिए। आने वाले वीडियो के साथ आपको आपका सॉल्यूशन और सवाल का जवाब दिया जाएगा। लेकिन कृपया इसके लिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए ताकि दोस्तों आपको अगला वीडियो मिलता रहे। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर और एक बात आपको बताना इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों आपके लिए मार्केटिंग का नया चैनल मैंने खोल दिया है कि जिसके माध्यम से जो जो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आगे चल के उन सभी को आपके जरिए दोस्तों वहां पर एडजस्ट किया जाएगा। इसके माध्यम से दोस्तों मार्केटिंग की चिंता दूर करने के लिए अभी के अभी आप यूट्यूब पर आने के बाद टाइप कर सकते हो दोस्तों I N D I N यानी इंडियन स्पेस के I S N किसान स्पेस अट्ठासी, इंडियन किसान अट्ठासी इस यूट्यूब चैनल की लिंक आपको यूट्यूब पर भी मिलेगी और डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगी। दोस्तों इस चैनल के लिंक को टच करके Subscribe कर लीजिए ताकि आपकी भविष्य की मार्केटिंग की चिंता दूर हो सके। तो चलो दोस्तों अभी आते हैं मुख्य हमारा जो यहाँ पर पॉइंट है कि मुर्गियों को गेहूं और चावल का इस्तेमाल करने से या चावल का फीड देने से अंडों का प्रोडक्शन घटता है। तो इसके लिए दोस्तों हमें एक बात ध्यान में रखनी पड़ेगी कि गेहूं, चावल, मकाई, बाजरा और ज्वार में ऐसा क्या होता है कि जिसके वजह से ऐसा कहा जाता है कि मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटता है। दोस्तों यह जो है और इसकी सच्चाई हमें चेक करने के लिए पहले देखना पड़ेगा कि मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए या अंडों का प्रोडक्शन हमें पाने के लिए कौन से वहां पर कंटेंट की आवश्यकता होती है। इस कंटेंट की अगर बात करते हैं तो दोस्तों असल में मुर्गियों में हमें कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा, विटामिन डी और सीप का जो ऊपरी कवच होता है उसका इस्तेमाल करना पड़ता है। इसके माध्यम से मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ने में बहुत सहायता एवं सपोर्ट हमें होता है। इसके माध्यम से अगर एक बात हम यहाँ पर चेकआउट करके लेते हैं तो दोस्तों इसके माध्यम से आपको पूरी सच्चाई पता चलेगी। क्या यहाँ पर गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई, बाजरा, कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और विटामिन डी का सप्लाई कर पाते हैं? अगर कर पाते हैं तो दोस्तों 100% अंडों का प्रोडक्शन बढ़ेगा, घटेगा नहीं। लेकिन दोस्तों आपको एक बात बताता हूं कि गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई और बाजरा इनमें दोस्तों कार्बोहाइड्रेट्स भर भर के होते हैं। इनमें आपको कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और साथ ही में दोस्तों विटामिन डी की जो मात्रा है कम मिलेगी। इसका मतलब है दोस्तों आप गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई, बाजरा वहां पर जो है देते हैं तो इसके माध्यम से अंडों का प्रोडक्शन तैयार करने के लिए जो कच्चा माल चाहिए होता है वो इसके माध्यम से नहीं मिल पाता है। फिर ऐसे में सवाल आता है कि गेहूं, चावल, ज्वार, मकाई और बाजरा का इस्तेमाल करने से फिर अंडों का प्रोडक्शन फिर घट जाता है। अगर यह सच है तो क्या हम फिर गेहूं चावल का इस्तेमाल murgipalan में करने से वहां पर दोस्तों परहेज करें और क्या दूर रहे? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है 100% नहीं। अंडों का प्रोडक्शन घटाने के लिए या बढ़ाने के लिए गेहूं चावल चाहिए, लेकिन कैसे? देखिए दोस्तों यहाँ पर आप अगर बारीकी से देखेंगे तो गेहूं, चावल, मकाई, बाजरा और ज्वार में वहां पर मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए आवश्यक जो घटक एवं कंटेंट होते हैं जिनमें कि कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और विटामिन डी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, वह तो नहीं होते हैं। लेकिन दोस्तों आपने कभी सोचा है कि मुर्गियों के शरीर में ऊर्जा देने वाले घटकों की अगर बात करते हैं तो इनमें दोस्तों ज़्यादातर यहाँ पर गेहूं, चावल, मकाई, बाजरा और ज्वार का जो है दोस्तों हमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन सपोज आप एक बात सोचिए कि आपका अंडों का प्रोडक्शन घट रहा है इसलिए आपने गेहूं, चावल, ज्वार, मकाई, बाजरा का इस्तेमाल बंद कर दिया, तो दोस्तों दो यहाँ पर बातें होगी। पहली बात होगी दोस्तों कि आपका अंडों का प्रोडक्शन लगभग वहां पर चार गुना घट जाएगा। इसका कारण है दोस्तों कि मुर्गियों के शरीर में जिस तरह से कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और विटामिन डी अंडे तैयार करने के लिए इंपॉर्टेंट है, उतना ही या उससे ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट होती है कि मुर्गी के मुर्गी के शरीर में ऊर्जा एवं दोस्तों वहां पर एनर्जी रहे।
जब तक आपके मुर्गियों के शरीर में एनर्जी नहीं होगी तो मुझे बताइए क्या मुर्गियां अंडों का प्रोडक्शन कर सकेगी? सौ प्रतिशत नहीं। अगर आपके वहां पर मुर्गियों के शरीर में ऊर्जा ही नहीं होगी तो क्या फायदा कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और विटामिन डी का। इसलिए दोस्तों भले ही वहां पर मुर्गी आपके अंडों के प्रोडक्शन में बढ़ोतरी नहीं कर सकेगी, लेकिन अंडों का प्रोडक्शन बदस्तूर जारी रखने के लिए आपको कार्बोहाइड्रेट्स की आवश्यकता मुर्गी पालन में बहुत ज़्यादा गिरती है। इसलिए और इसके लिए दोस्तों सोचिए, यहाँ पर आपको जिसने बताया कि गेहूं, चावल, ज्वार, मकाई, बाजरा का इस्तेमाल करने से अंडों का प्रोडक्शन घटता नहीं तो बढ़ता है। घट कब सकता है दोस्तों? जब आप एक लिमिट से ज़्यादा गेहूं चावल का इस्तेमाल करोगे। फिर लिमिट क्या है दोस्तों? यहाँ पर एक बात ध्यान में रखिए कि आपको कम से कम 30 ग्राम और ज़्यादा से ज़्यादा 50 ग्राम हर मुर्गी के लिए हर रोज़ दोस्तों आपको गेहूं, चावल, मकाई, बाजरा, ज्वार और जो दोस्तों आटा है इन सभी का मिक्स में इस्तेमाल करना है। नहीं तो आप गेहूं 30 ग्राम ऐसा नहीं, सब मिला के ज़्यादा से ज़्यादा 50 ग्राम और कम से कम 30 ग्राम आपको देना है। अगर इतना आप समय समय पर और बहुत बारीकी से कैलकुलेशन करके मुर्गियों को देते रहोगे तो दोस्तों सौ प्रतिशत आपकी मुर्गियां अंडों का प्रोडक्शन वहां पर बढ़कर दिखाएगी और उनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। दूसरी बात दोस्तों, यहां पर एक बात जान लीजिए कि गेहूं चावल की जगह पर बाहर ही मिलने वाले फीड का इस्तेमाल आप करना शुरू कर देते हैं तो आपकी मुर्गियां अंडों का प्रोडक्शन पाँच से लेकर दस प्रतिशत आपको बढ़ के दिखाएगी। बहुत आप हर्ष हर्षित महसूस करेंगे। लेकिन दोस्तों क्या आपने सोचा है ऐसे में सबसे बड़ी दिक्कत आपके सामने क्या आ सकती है? दिक्कत है दोस्तों कि ऐसे में आपका फार्म चार से लेकर छः माह में बंद भी गिर सकता है। आपका फिर कहना आएगा सर ये क्या आप अनाप शनाप कह रहे हो? दोस्तों अनाप शनाप नहीं, ये सच्चाई है, क्योंकि बाहरी फीड बहुत महंगा मिलता है और दोस्तों बहुत महंगा मिलने वाला यह फीड आपका टोटली कॉम्बिनेशन और कैलकुलेशन बिगाड़ सकता है। इसलिए दोस्तों आपको गेहूं, चावल, बाजरा, मकाई और साथ ही में दोस्तों जो हम यहाँ पर बात करते हैं जो दूसरी ज्वार है, इन सभी के फीड का इस्तेमाल, अनाज का इस्तेमाल करना पड़ेगा तो ही दोस्तों आपका कॉम्बिनेशन और कैलकुलेशन एक तो वहां पर फीड के खर्चे के लिए, अंडों के प्रोडक्शन के लिए दोस्तों कंप्लीट हो सकेगा। नहीं तो दोस्तों आपका फार्म आपके लिए दोस्तों वहां पर सबसे बड़ी चिंता का कारण भी बन सकता है। इसलिए दोस्तों आपसे गुजारिश है, गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई, बाजरे का इस्तेमाल करने से दोस्तों अंडों का प्रोडक्शन घटता या बढ़ता नहीं है, लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल बंद कर दोगे तो वहां पर प्रोडक्शन घटेगा। इसलिए दोस्तों लिमिट में इस्तेमाल करिए, सौ प्रतिशत आपका प्रोडक्शन बढ़ेगा। तो दोस्तों आखिर में एक लाइन में बताता हूं कि कितना करना चाहिए इस्तेमाल। दोस्तों गेहूं, ज्वार, चावल, मकाई, बाजरा एवं आटे का इस्तेमाल कम से कम हर मुर्गी के पीछे हर दिन 30 ग्राम या ज़्यादा से ज़्यादा 50 ग्राम, बस इतनी सीधी सिंपल सी चीज़ है। गेहूं चावल से मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटता नहीं है। यह है दोस्तों वीडियो का अंत और सच्चाई। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। आशा करता हूं पसंद आया होगा तो जाते हुए जरूर एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास ऐसे वीडियो भेजने के लिए आप शेयर कर दीजिए।
उन, उसके लिए दोस्तों personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। रही होगी दोस्तों सब्सक्राइब करने की बात, तो आपसे विनती है वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए, उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सके। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चॅनल INDIAN MURGIPALAN में मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से आज के वीडियो में बहुत बहुत आभार।